Hello everyone, welcome to MYUPSC. MPPSC Madhya Pradesh Assistant Professor का 9 जून को जितने भी सब्जेक्ट्स का एग्जाम लगा था उनका रिजल्ट सभी का आ चुका है। एक इंग्लिश का बाकी था, वो भी अब डिक्लेयर हो चुका है। रिजल्ट आप चेक कर लीजिएगा इंग्लिश का। अब इसमें क्या कट ऑफ गई है, क्या बच्चों से बात हुई है, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। देखिए, इसमें टोटल 200 सीट्स हैं, जिसमें से सबसे ज़्यादा सीटें एसटी की है 97, एससी की 29 है, ओबीसी की 45 है। इस तरीके से ये सीटें दी हुई है। ये 87 13 का है, जो 45 41 और 4 सीटें ये कोर्ट का डिसीजन आएगा उसके बाद ही क्लियर हो पाएंगी। अब जो 200 सीट्स हैं उनके लिए कितने लोगों को इंटरव्यू के लिए कॉल किया है इन्होंने, देखिए ये टोटल 385 लोगों को इन्होंने इंटरव्यू के लिए कॉल किया है। अब ऐसा होता है कई बार कि जैसे एसटी की 97 सीट है तो जो मिनिमम क्राइटेरिया होता है कि जैसे क्वालिफाइंग मार्क्स लाने ज़रूरी हैं, तो हो सकता है वो उतने कैंडिडेट नहीं एलिजिबल हों तो उतने नहीं मिले होंगे, इसलिए ये 3 टाइम्स नहीं है इसमें टोटल। बाकी यहाँ लिख रखा है साहब की 3 गुना और जो इक्वल मार्क्स हैं उनको इंटरव्यू के लिए कॉल किया गया है। ये जो ऊपर वो 87 13 वाला दे रखा है उनकी प्रोविजनल लिस्ट है। ये आपके डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट है कि आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स सब, सबमिट करने हैं इंटरव्यू के टाइम और ये कब तक करने हैं। 29 अक्टूबर, 29 अक्टूबर तक ये डॉक्यूमेंट्स आपको सबमिट करने हैं। इसको 3-4 बार अच्छे से एक एक शब्द पढ़िएगा जिनका इंटरव्यू है, कोई गलती ना हो। ऐसा नहीं हो कि बाद में आपको टाइम नहीं मिलेगा और आयोग आपको इशू क्रिएट हो जाएगा, इसलिए सब चीज़ें अच्छे से पढ़ना। अब बात करते हैं इसमें एक तो लाइब्रेरियन का रिजल्ट बाकी है, जो ये लाइब्रेरियन का एग्जाम भी हुआ था इसके साथ में ही। लाइब्रेरियन वाला जो है वो होपफुली नेक्स्ट वीक तक आने के चांसेस हैं, अगले एक वीक में। और फिर उसके बाद जो 4 अगस्त को एग्जाम हुआ है उनके रिजल्ट आने शुरू हो जाएंगे। तो पहले लाइब्रेरियन का आने की उम्मीद है, जहां तक है एक वीक में लाइब्रेरियन का आ जाएगा, हो सकता है अगले 2-3 दिन में आ जाए। इसमें जो कट ऑफ है, एसटी की कट ऑफ की बात करते हैं हम, तो एसटी की कट ऑफ इसमें जो लोगों से बात हुई है 118, इसके अलावा 119, 121, 126, 129, 132, ये मार्क्स बताए गए हैं एसटी कैटेगरी में।
ओबीसी की बात करें तो ओबीसी में 122, 124, 125, 126, 131, 138, 140, 143 ये मार्क्स कुछ लोगों ने बताए हैं बच्चों ने, ये आपके साथ शेयर कर रहे हैं। जनरल की बात करें तो 137, 139, 141, 143, 145 ये ओबीसी में बताए गए हैं। और जनरल में भी 141 या 140 और 146 के आसपास ही दो तीन बच्चों से बात हुई है जो उन्होंने बताया है। एक तो क्या है कि जिनका सिलेक्शन नहीं होता है वो फ़ोन नहीं उठाते हैं और जिनका हो जाता है वो लगभग बताते हैं, क्योंकि वो आंसर किया तो उसका इशू रहता है और वो भी क्लियर नहीं रहते हैं। तो जो बताया है उन्होंने वही आपके साथ शेयर कर रहे हैं। एसटी में 118, 100, 118 कम से कम बताया है और ओबीसी में 124 बताया है। इस तरीके से आप देख लीजिएगा आपके क्या मार्क्स है। वैसे तो आंसर की आपने मिला ली होगी, लेकिन जिनका सिलेक्शन हुआ है आप सीरियसली इंटरव्यू की तैयारी कीजिए और इंटरव्यू देखिए। इंटरव्यू में आपके सब्जेक्ट के बारे में ज़्यादा नहीं पूछा जाता है क्योंकि उनको पता है आप रिटर्न क्लियर करके आए हैं, आपके खुद के बारे में ही होता है इंटरव्यू ज़्यादातर। आप जहाँ से बिलोंग करते हैं या फिर जो बेसिक है आपके सब्जेक्ट का, या जो आपका एजुकेशन बैकग्राउंड है, या फिर आप जहाँ से आते हैं जिस डिस्ट्रिक्ट से या फिर जिस स्टेट से, उसके बारे में ज़रूर पढ़िएगा। मिरर के सामने बैठ जाइए। अगर आपको एजिटेशन होता है कि इंटरव्यू का नाम सुन के कि दिक्कत आएगी तो आप मिरर के सामने बैठिए और खुद से बात कीजिए अपने बारे में, क्योंकि सबसे पहले आपसे वहाँ बैठते ही पूछ लिया जाता है कई बार कि आपके बारे में बताइए, कुछ अपने बारे में इंट्रोडक्शन दीजिए। तो अगर आपको एजिटेशन है, लगता है आपको, तो आप बार बार मिरर के सामने खड़े होकर और उसकी प्रैक्टिस कीजिए अपने बारे में और एक शॉर्ट एंड स्वीट तैयार कीजिए आपके बारे में। कोई बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं है कि आप जेम्स बॉन्ड की तरह इंटरव्यू तैयार करें कि आप बहुत इंटेलिजेंट है, ऐसा कुछ नहीं है। नॉर्मल रहिए, ऑनेस्ट रहिए। अगर आप ऑनेस्ट नहीं रहते इंटरव्यू में तो ये मान के चलिए कि वो जो लोग इंटरव्यू लेने वाले हैं उनके पास बहुत एक्सपीरियंस है, ना सिर्फ एजुकेशन का, सोसाइटी का, लाइफ का भी उनके पास बहुत एक्सपीरियंस है। तो वो आपको तुरंत उसी में उलझा लेंगे अगर आप कुछ भी गलत बोलेंगे। तो ऑनेस्ट रहिएगा और अपने बारे में एक अच्छा सा बना लीजिएगा। आप डीएफ भरते हैं उसको सोच समझ के भरिएगा, क्योंकि कई बार क्या होता है कि डीएफ पे ही पूरा इंटरव्यू हो जाता है। और भी कोई क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा। Thank you very much.